So hey guys welcome to ideal TechGuru मेरा नाम विवेक है। सो, दोस्तों एक्सेल के इस वीडियो सीरीज में हमने लास्ट वीडियो में जो है टैक्स ओरिएंटेशन के बारे में जो है बात करा था और आई होप आप उन पे जो है प्रैक्टिस किए होंगे और आपको जो है उनका कंसेप्ट क्लियर होगा। अब हम उनसे आगे बढ़ेंगे और आज के इस वीडियो में मैं आपको होम टैब के अंदर जो है क्लिपबोर्ड सेक्शन के अंदर हमारे पास एक ऑप्शन मिलता है Format Painter. तो इनके बारे में जो है हम बात करेंगे कि ये Format Painter है क्या और इसका यूज जो है हम एक्सेल के अंदर जो है कैसे करेंगे, उन सारे टर्म्स के बारे में जो है हम बात करेंगे। सो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा और इस प्लेलिस्ट को जो है आप दोस्तों के साथ जो है शेयर कर सकते हैं। सो चलिए बिना टाइम गवाए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। सो Format Painter को समझने के लिए जो है मैंने क्या करा है, यहाँ पे एक डमी मार्कशीट बनाया है, मतलब रिजल्ट बनाया है। सो, हमारे पास जो है तीन सीट है, एक ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का, एक इलेवेंथ स्टैंडर्ड का और एक जो है हमारा टेंथ स्टैंडर्ड का। तो ये हमारा जो है सीट है और यहाँ पे जो है हमने कुछ डिजाइन भी कर रखा है ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के अंदर, एलेवेंथ और टेंथ के अंदर जो है हमने कुछ भी नहीं कर रखा है। तो अगर आप ये सीट लेना चाहते हो डमी सीट, तो आपको जो है आ, मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में जो है इसका लिंक होगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और इस पे जो है आप ये जो भी चीज़ मैं अभी करवा रहा हूँ वो आप जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं। सो, सबसे पहले हम ये समझते हैं कि Format Painter बेसिकली है क्या। सो, अगर आप किसी भी सेल का फॉर्मेट किसी दूसरे सेल पे अप्लाई करना चाहते हैं तो इसके लिए जो है हम Format Painter यूज कर, करते हैं। सो बेसिकली मान के चलो यहाँ पे जो है मैंने इस सेल पे देखो, ये जो सेल है इस पे जो है हमने क्या करा है, इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर दिया, इसका जो फॉन्ट साइज है वो हमने इंक्रीज करा है, उसके बाद बोल्ड करा है। तो ये सब जो है हमने फॉर्मेट इस पे अप्लाई कर रखा है। और एक और फॉर्मेट है हमारा मर्ज एंड सेंटर का, तो इसके बारे में जो है हम आगे बात करेंगे। फिलहाल अभी हम समझते हैं कि इस सेल पे हमने जो है कुछ ऑपरेशन जो है अप्लाई करा है, कुछ फॉर्मेट हमने अप्लाई करा। अब मैं चाहता हूं कि ऐसा ही फॉर्मेट कहीं और भी दिखे, हमारे दूसरे जगह पे दूसरे सेल पे भी दिखे, तो इसके लिए जो है हम Format Painter का यूज करते हैं। तो आई थिंक Format Painter का यूज हम कहाँ करेंगे, आई थिंक वो चीज़ें जो है क्लियर होगा। सो, अभी हमने बात करा कि एक सेल का जो फॉर्मेट है वो हम दूसरे सेल पे जो है अप्लाई कर सकते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, मान के चलो हमारे पास ये एक टेबल है, अभी मैं इस टेबल को जो है सेलेक्ट करके अब मैं चाहता हूँ कि ऐसा सेम टेबल जो है सेम फॉर्मेटिंग का जो है टेबल कहीं दूसरे जगह पे भी बने हमारे excel sheet के अंदर, तो वो भी जो है हम Format Painter के मदद से जो है कर सकते हैं। जानते हैं कैसे करेंगे। सो, इसके लिए अगेन आपको सेम टेबल चाहिए, ऐसा सेम टेबल चाहिए, फॉर्मेट सेम फॉर्मेट का जो है टेबल चाहिए, सिर्फ वहाँ पे डेटा हमारा जो है कॉपी नहीं होगा। एक चीज़ याद रखिएगा, Format Painter जो है सिर्फ हमारा जो फॉर्मेट है उसको कॉपी करता है, उसको जो है दूसरे जगह पे अप्लाई करता है, कभी भी डेटा या कभी भी जो है हमारा फॉर्मूला को जो है कॉपी नहीं करता है। इसके लिए आपको कंट्रोल सी जो हम कॉपी पेस्ट करते हैं उनके साथ जो है जाना होगा। सो Format Painter हमेशा फॉर्मेट को जो है कॉपी करेगा। सो हमारे पास ये एक फॉर्मेट है, ये एक टेबल है। मैं चाहता हूँ कि ऐसा ही टेबल कहीं और मेरे excel sheet पे बने, तो मैंने इसको सेलेक्ट करा। उसके बाद यहाँ पे हमें Format Painter का ऑप्शन मिलेगा क्लिप बोर्ड के अंदर होम टैब में। इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये देखो हमारा जो है सेलेक्ट हो जाएगा और इस ये जो है इसके साथ चारों साइड जो है एक डॉटेड डॉटेड जो है एरो चलना शुरू हो जाएगा। और आपको यहाँ पे माउस पे अगर ध्यान दोगे तो एक देखो ब्रश भी जो है यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमारा ब्रश मिल चुका है, इसका मतलब इस पे हमने अभी फॉर्मेट इसका हमने कॉपी कर लिया है। अब ये कॉपी किया है तो हमें कहीं अप्लाई भी करना पड़ेगा। तो सिंपली मैं चाहता हूँ यहाँ पे जो है मेरा ये ऐसा टेबल बने, तो यहाँ पे आने के बाद मैं अपना जो है कॉलम सेलेक्ट करूँगा कि बेसिकली कितने कॉलम का हमें बनाना है। तो लेट्स अज्यूम इतना है, तो और यहाँ से इतना सेलेक्ट करूँगा। इतना सेलेक्ट करके लेफ्ट क्लिक जैसे ही छोड़ूंगा तो देखो सेम वैसा ही फॉर्मेट का हमारे पास जो है टेबल यहाँ पे आ चुका है। जो हमारा ये फॉर्मेट है, जितना हम सेलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग जो है हमारा ये फॉर्मेट यहाँ पे बन के तैयार है। देखो दोनों जो है सेम है। तो इस तरीके से जो है हमने क्या करा, सेम फॉर्मेट जो है ऐसा सेम फॉर्मेट हमने इधर भी बना लिया। और यहाँ पे अभी मैं कुछ भी टाइप करूँगा तो जो इसका हाइट है, जो इसका फॉन्ट कलर है, सेम फॉन्ट कलर इधर भी दिखेगा, सेम फॉन्ट साइज जो है इधर भी दिखेगा। सो लेट्स अज्यूम यहाँ पे मैं डमी ऐसा कुछ मैं करूँगा तो देखो सेम जो है हमारा यहाँ पे भी दिख रहा है। और ये मिडिल हमने कर रखा था इसका अलाइनमेंट, तो ये भी मिडिल में जो है हो जाएगा। और यहाँ पे आएंगे तो फॉन्ट साइज देखो 24 बोल्ड मर्ज एंड सेंटर यहाँ पे दिख रहा है। और यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे तो इसमें भी फॉन्ट साइज सेम दिख रहा है। तो हमारा जो है Format Painter क्या करता है, सेम फॉर्मेट को जो है हम कॉपी करते हैं एक जगह से दूसरे जगह पे। तो अभी हमने मल्टीपल, अ, सेल को सेलेक्ट करके उसका फॉर्मेट हमने दूसरे जगह पे ले आया। अभी आप किसी एक सेल को भी सेलेक्ट करके ये काम कर सकते हो। जैसे एग्जांपल के तौर पे, आ, मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे जो फॉर्मेट अप्लाई हो रखा है इस सेल पे, उसका फॉर्मेट मैं नीचे वाले सेल पे यहाँ पे अप्लाई करना चाहता हूँ। तो सिंपली इस सेल को सेलेक्ट करूँगा और Format Painter पे मैं क्लिक करूँगा। Format Painter अभी हमारा हो चुका है, मतलब देखो जितना हमने सेलेक्ट किया था उस पर हमारा ये चारों साइड से चलना शुरू हो चुका है। और जहाँ पे भी आपको वैसा ही फॉर्मेट का सेल चाहिए उस पर लेफ्ट क्लिक कर दो, देखो वैसा फॉर्मेट का यहाँ पे आ जाएगा। इधर मैं क्लिक करूँगा तो सेम वैसा जो है हमें दिख जाएगा। तो इस सेल पे जो भी फॉर्मेट होगा वो जो है हमारा इस सेल पे अप्लाई हो जाएगा। तो अभी हमने सीखा कि अगर मल्टीपल सेल को एक साथ हमें कॉपी करके उसका फॉर्मेट कॉपी करना है तो वो हम जो है कैसे करेंगे। उसके बाद एक सेल से जो है हमें कॉपी करना है उसका फॉर्मेट तो कैसे करेंगे। अब हम सीखते हैं कि सेम काम जो है हम कीबोर्ड की मदद से कैसे करेंगे। सो कीबोर्ड की मदद से करने के लिए आपको सबसे पहले अपने पूरे सेल को सिलेक्ट करना होगा जितने का जो है आप फॉर्मेट यूज करना चाहते हैं। मैं चाहता हूँ ऐसा ही फॉर्मेट एक और तैयार हो, तो इसको मैंने सेलेक्ट करा और यहाँ पे मैं अपने कीबोर्ड पे कंट्रोल सी करूँगा। कंट्रोल सी मतलब कि copy. So control C copy करने के बाद आपको यहाँ पे अगेन ये ऐसा दिखना शुरू हो जाएगा। उसके बाद आप जो है अपना माउस का कर्सर सेट करो जहाँ पे भी जो है आप ये फॉर्मेट चाहते हो। लेट्स अज्यूम मैं इसके नीचे ये कॉपी कर रहा हूँ, आई मीन पेस्ट करना चाहूँगा, इधर ऐसा ही फॉर्मेट चाहिए मुझे। तो मैं यहाँ पे माउस का कर्सर सेट करूँगा और अपने कीबोर्ड पे शिफ्ट एफ टेन अगर मैं प्रेस करूँगा तो हमारे पास जो है ये ऑप्शन यहाँ पे दिखेगा। देखो, सो यहाँ पे ये ऑप्शन आने के बाद आपको अपने कीबोर्ड पे जो है एस प्रेस करना है। एस प्रेस करेंगे तो आपको जो है एक और ऑप्शन पेस्ट स्पेशल के अंदर जो है ये ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे आने के बाद जो है सिंपली, सॉरी मैंने एस प्रेस करा और देन जो है आर प्रेस करूँगा तो मुझे जो है सेम फॉर्मेट का जो है यहाँ पे भी जो है देखो कॉलम मिल जाएगा, जो हमने टेबल बनाया था वो मिल जाएगा। तो सबसे पहले हम कॉपी करेंगे control C then shift F ten, उसके बाद एस की और देन जो है आर की जो है मैं यूज करूंगा तो हमारा जो है फॉर्मेट स्टार्ट हो जाएगा, मतलब फॉर्मेट जो है बन जाएगा। तो ये चीज़ें जो है क्लियर होगा। अभी भी यहाँ पे जो है ये हमारा चारों साइड से ऐसा घूम रहा है, तो इसको कम करने के लिए, ख़त्म करने के लिए स्किप कीबोर्ड है की है हमारे पास कीबोर्ड के अंदर, इसको क्लिक करो, ये रिमूव हो जाएगा, वो हमारा नहीं होगा। तो आई थिंक यहाँ तक जो है आपको कंसेप्ट क्लियर होगा। तो अभी हमने क्या करा, हमने Format Painter का यूज करा, लेकिन हमें जो है बार बार क्या हो रहा है, एक बार जैसे मैंने इसको सेलेक्ट करा, यहाँ पे Format Painter मैं क्लिक करूँगा और जहाँ भी हमें ऐसा टेबल चाहिए वहाँ पे आने के बाद जो है सिंपली मैं लेफ्ट क्लिक करूँगा तो वैसा फॉर्मेट जो है हमें बन जाएगा। यहाँ पे देखो, सो अभी क्या हो रहा है कि जैसे मैं लेफ्ट क्लिक कर दे रहा हूँ ऐसा फॉर्मेट बन रहा है और साथ के साथ ये हमारा जो है डी सेलेक्ट हो रहा है। आई मीन हमें अगर अगेन ऐसा फॉर्मेट अगेन चाहिए तो इसके लिए हमें जो है क्या करना होगा, फिर से इसे सेलेक्ट करना होगा, फिर से Format Painter पे क्लिक करना होगा और देन जो है हम उसको कहीं और यूज में लेके आएंगे। लेकिन मैं अब ऐसा चाहता हूँ कि मैं ऐसा ना करूँ कि बार बार मुझे ये सेलेक्ट करना पड़े और देन जो है Format Painter का जो है मुझे यूज करके अपने फॉर्मेट को अप्लाई करना पड़े। बार बार मैं ऐसा नहीं करने जाऊंगा, इसमें मेरा टाइम ज़्यादा जाएगा। तो इसको ओवरकम करने के लिए आपको क्या करना है, एक बार ही जो है आप अपने काम को कर सकते हैं। वो कैसे, देखो यहाँ पे आओ, पहले जैसा फॉर्मेट चाहिए, जितना फॉर्मेट चाहिए वो सेलेक्ट करो, देन जो है Format Painter पे अब आप जो है माउस का लेफ्ट क्लिक डबल टाइम कर दो। डबल टाइम करने पे आपका ये जो है सेलेक्ट हो जाएगा फॉर्मेट। अभी आप जो है इसको जहाँ भी यूज करना चाहते हो वहाँ कर सकते हो। यहाँ पे मैं लेफ्ट क्लिक करूँगा, देखो ये यहाँ पे अप्लाई हो चुका है, लेकिन अभी भी मेरा Format Painter जो है सेलेक्ट है। अगेन इसको मैं कहीं और भी यूज कर सकता हूँ, लेट्स अज्यूम यहाँ करूँगा तो आप जो है मल्टीपल टाइम उस सेम फॉर्मेट को जो है यूज कर सकते हो। सो इस तरीके से जो है आप मल्टीपल टाइम जो है यूज कर सकते हो। सो यहाँ पे इसको समझने के लिए हमने जो है डिफरेंट सीट ले रखा है, तो मैंने अभी डबल क्लिक करके रखा है, तो ये हम जो है अलग सीट पे जाके भी जो है हम फॉर्मेट अप्लाई कर सकते हैं सेम। सो यहाँ पे आते हैं इलेवन पे, और यहाँ पे जैसे मैं अपने टेक्स्ट को पूरे को सेलेक्ट करके लेफ्ट क्लिक छोड़ूंगा तो इस पे भी जो है हमारा सेम फॉर्मेट जो है अप्लाई हो जाएगा और अभी भी हमारा फॉर्मेट सेल जो है सेलेक्ट ही रहेगा।
अगेन मैं दूसरे सीट पे आऊँगा और यहाँ पे भी वही काम कर सकता हूँ। मैं पूरे सीट को सेलेक्ट करके छोड़ूंगा तो इस पर भी जो है सेम फॉर्मेटिंग जो है अप्लाई हो जाएगा। सो हम विद इन सीट पे भी जो है फॉर्मेट अप्लाई कर सकते हैं Format Painter की मदद से। सो Format Painter हमेशा याद रखना है कि हमारे फॉर्मेट को जो है कॉपी करता है, पेंट करता है, वैसा ही हमारे टेक्स्ट हमारे फॉर्मूला को कभी भी कॉपी नहीं करेगा, ये चीज़ ध्यान रखना। और अगर आप Format Painter को कैंसिल करना चाहते हो तो इसके लिए आपके पास कीबोर्ड पे की है स्किप का, सो इस पर क्लिक करोगे तो ये जो है हमारा रिमूव हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है हम Format Painter का यूज करते हैं सेम तरीके का फॉर्मेटिंग अदर सीट या अदर जगह पे लेके आने के लिए। तो आई थिंक हमारे पास जो है क्लिप बोर्ड के अंदर हमने ऑल टर्म्स के बारे में जो है डिस्कस कर लिया है, फॉन्ट भी हमारा हो चुका है। अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे अलाइनमेंट के अंदर वर्ड रैप और मर्ज एंड सेंटर के बारे में। सो बने रहिए हमारे साथ इस, इस वीडियो सीरीज में, और जो भी अभी हमने चीज़ करा है, जो भी हमने आपको बताया, वो आप जो है खुद से भी प्रैक्टिस कीजिएगा अपने excel sheet पे, जो कि आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, डाउनलोड करके आप उस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं।